सुप्रभात सबको मेरा प्रणाम दिन के बज़े हैं अभी पूरे साड़े दस मैं आई हूँ पिछे वाले घर की पास जैसे कि आपको लगी रहा होगा पता आज संडे है 24 तारिक है तो यहां इसलिए आई हूँ क्योंकि मेरे पास है बोटल्स इस वाले में क्योंकि मम्मी और पापा ना पार से पार वाले घर से नीचे जा रहे हैं और मेरे लिए लसी लेके आ रहे हैं वहां पैना हमारी भूंगी का छोटा जासा बेबी भी हुआ है और मैं पिछे आगे थी पिछली बार भी लसी लाई थी फिर मैंने वह डबबे यहां लाके रखे हैं क्योंकि डब पालेगर के पास इसी लिए गई ताकि डब्बे भी वापिस दे सकूँ हर बाना वहां से फिर लसी दूद आता जाता है और फिर वापिस डब्बे देती नहीं हूं यहां रखती जाती हूं आज दे दूंगी वापिस जी जू चोड़ने जा रहे होंगे मामी पापा को नीचे मेरे जी जजी तो कल पता है कितने सारी बारिश हुई थी बहुत जादा बारिश हुई थी शाम के टाइम पर अभी धूप लगी है अच्छी तो मैं क्या करूंगी यहां पेरा कोई नहीं है आज कल गई है देवरानी माई के और चाची जी भी रहूंगे कहीं सबाने सबून में जो किजाता ही है शादी के बाद फटा फट से चलपंगी नीचे मिलवाते हूं आप तो इन से ठंडा ठंडा जैसा है आगे से आगे हूं सारे काम वगयरा करके आगे भी आने जाने वाले बहुत है आज कल तो निकल गे भार दिखाती हूं वहां पे है वह अभी आपको यंक फिखा लगता है चोटा बेदी आया है और आपन जो बीटायोंन है तो एसा है बोरा यहांец च्छिह परहिए है भी कुछ्छ हैं जल्दी लगी है घल्दी बुला रहे हैं शान जा अर वह दख्लिए वह दोड रहा है हम मारा का दोड रहा है अंद मोग ए अप हम पेस् का जा रहे हो गुमी गुमी ये बंदा गाड़ी का शौकिन नमस्ते जी का जाना बेटा नगराओं और ये है अबल जा जा रहे हैं जा गुमने जा रहे हैं अबन अबी यह थे बेटा भी आया है और यह पीछ वहां है बहुत है ईलो उन्वस्टे ये विस दो उन्वस्टे क्या बलते चालो उपर चाइब उने ना ना प्रकता है चालो चाय भाए पीते हैं हलो भाव कैसे आप वात तो बना कुछ थर तर अच्बूर्ण भूना माची रानक भाई अब रानक भाई नीचे है चलना मैंने भी आना भाई एक पाच ये खाली बोटल्स है नहीं तो भी खाली करके इनको बाद में दे दूंगे ठीक है फिर बाई करो बाई करो माची को माची को जाना आप पेशा को आप को जा रहे हैं ए बंद ना गाड़ी में गूमने फिरने का शौकीन मेरे साथ अना की ए रही रहा जाना पर वहाआगा लाकर ट्रमाच चाहत है? जाना शिंम्ला ये न मेरे घर को शिंम्ला बोलता है आना सिंम्ला मेरे घर शिमला है इसका जाना शिमला हां कर रहा है ये तो चलो फिर चल फिर और ये तो मेरे साथ यी तयार हो गया ठीक है फिर बाए कर दो बुअ को बाई भूहा? नहीं, बेटा गार अना अमने पीपी में पीपि मैं ये बढ़ तो और ये बंदा ने मेरे साथ त्यार हो गया अब नहीं जाना घर एगी कितना क्यूत है आ बारा आप मेरे घर आ ना कांडे कॉली पर आना मेरे चाहते हैं, ए बंदा मेरे साथ त्यार हो गया, कैसे होते हैं न बच्चे, तो इसको तो भी जाना पड़ेगा, मुझे भी वापिस चाना है, थोड़ी दे रुखूंगी, मैं यहां पर एडिटिंग करूगी, इनको छोड़ दूगी, लसी आ गई है काफी यम होती है, लसी दो बोटल लाई है, लसी यहां देखिए, दोनों बड़ी बड़ी बोटल काम आईगी, चलिए फिर इनको बाई बोल देखे हूं, फिर न थोड़ी देर बाद मी लूगी, क्योंकि अभी पिछली वीडियो की एडिटिंग करने को भी है, उसकी एडि आज भी मौसम अजीब सा ही हुआ है, बारिश हुए है, लेकिन विल्कुल ही बादल बादल है, और विल्कुल ही अच्छा नहीं है, ऐसे ही है, इधर साइड को फिर ठीक दिख रहा है, और मैंना अभी एगड़ी उपर चले जाओंगी, यहां पे रग दूंगी मैं अपना स अपने लिए कुछ सामान जरूरत की सभी चीजे मिल जाती है, लेकिन मुझे जरूरत शेम्पू की है, तो आज कल हर्बल शेम्पू इधर मिलनी रहे हैं, तो कोई सभी यूज कर रही हूं, तो यह ले लूँगी और अपने लिए बिंदिया ले लूँगी, यहां पे थोड कि लख्सी बीचे न उठानी पड़ी, थोड़ी देन में यहां रहूंगी, क्यूंकि मैंने वीडियो में वोईस ओवरिंग नहीं थी है, तो मैंने बोल दिया था घर में, कि मैं वोईस ओवरिंग यहां बैठके करूंगी, एक घड़ी, फिर चले जाओंगी नीचे, तो चल इतने अच्छे वो प्याज लगा था ना, सारा बंदर निकाल ले गए है, तो चलिए फ्रेंट्स मिलती हूं थोड़ी देर ही मैं वहां रही पीछे, फिर वहां वोईस ओवरिंग वगरा करने के बाद मैं नीचे आगे थी, और यहां पे यही है आजकल चाय वगेरा का तो यहां पे न हमारे गाव में जो प्रधान बने हैं उनकी पार्टी थी, तो जो लोग वहां गे थे यहां पे भी आ जा रहे थे, कुछ लोग मैं कैप्चर कर लिए, कुछ लोग कैप्चर नहीं कर पाई रॉनक दुखी क्यों है? नहीं हो है दुखी रॉनक की बेहन लोग जा रहे हैं अभी हमारा फोटो शूट होगा अभी उधर चला भी है फोटो शूट वैसे इधर पीछे कुछ फोटो क्लिक करते हैं साथ में आज रॉनक अजिए हैं नहीं है एक है मामी की चैनल को लाइक सुस्क्राइब शूट करना और इसके पेटी कोट के बारे में भी पताना कैसा लग रहा है इसका भी पेटी कोट है इसका भी पेटी कोट ही एटर ठीक है जी दीदी जो है बच्चों के साथ साजे के दिन यहां रहने आयते हमारे घर तो एक दो दिन में ही जाने वाले थे लेकिन डैडी जी बिमार होगे फिर घर में रॉनक और में ही थे रॉनक की क्लासिस लग रहे थे तो दीदी यहीं रहे थे बच्चों के साथ बच्चों की क्लासिस का भी रहता है इनके तो अभी कुछ दिनों के बाद यह वापिस रामपूर चले जाएंगे क्योंकि यह रामपूर में रहते हैं इनके husband जो है government teacher है बच्चों की भी study वगरा वहीं पर ही है तो इसलिए ये जाएंगे खर और यहाँ पर देखिए बच्चे वापसी में जाते जाते भी selfie वगरा ले रहे हैं तो बच्चे कैसे होते हैं यहाँ पर मैं इनको आवाज मार के बोल भी रही थी जाते जाते भी selfie ले रहे हो बाहर ही नहीं निकलता है जब जाते हैं सबको अपना साथ प्यारा होता है तो मैं फटा-फट से यहाँ चाहए रहे हैं और है कोई आए हैं गाउं से आए हैं एक बूरे थे नाना जी मुझे नाना जी नाना जी लगते होंगे सबसे पहले यह कर दया था और यह बगा दिया है मैंने लेये जाई केस्ट करने के लिए निदया आलू कट कर दिये हैं पतले slices में और ये भी डाल दूँगी मैं इसकी पकोडियों में ये थोड़ा सा ये थोड़ी से प्यास की पकोडियों मैं अपने लिए बनाऊंगी मुझे नहीं ऐसे प्यास की बस पेशन में डिप करके प्यास की पकोडियां खाना पसंद है तो यहां प पकॉडिया बना दूँगी और इसमें बस मेरा नमक चला गया है अजवाइन डाल दूँगी थोड़े बहुत जो भी बेसिक सा रहता है वो सबको चाट करके पकॉडिया तलना शुरू कर दूँगी यहां पर मैंने शुरू कर दी है अपने पकॉडिया तलना तो डैरी जी के लिए भी मैं कड़ी बना दूँगी लेकिन पकॉडिया उनके लिए नहीं दूँगी क्योंकि यह फिर हैवी हो जाएगी जाबे फिर भाग पीछे बैठ ला रहा रही का बच्चा पिछली बार वीडियो पे मुझे कमेंट मेला था कि आटे की भी कड़ी होती है क्या तो जी हाँ हमारे पहाडों में जादा तर आटे की ही कड़ी बनती है सिंपल जैसे की तड़का लगता है वैसे ही मैं तड़का लगा दूँगी धन्या मैथी वाला और फिर लहसुन प्याज और ये देखिए कम से कम दो कर्चिया मैंने इसमें डाल दी है आटा आटे को अच्छी तरह से हम इस तरह से ब्राउन कर देते हैं ये एक बड़ी वाली बोटल है और एक मैने फ्रीज में रखती है ये इस वाली से मैं जो है लसी बना दूँगी तो ये हमारी अपने घर की लसी है काफी यम होती है घनी घनी सी ताजा सी तो थोड़ी सी जितनी मुझे जरूरत है उतनी मैं अभी कड़ी बना दूँगी शाम के लाइक और इसमें मैं थोड़ा साना पानी भी एड़ कर दूँगी ज्यादा नहीं और इसके बाद इसमें अच्छे से उबाला जाएगा तो मैं कई बार इसमें इस तरह से प्यास भी डाल देती हूँ बाद मैं कट करके अच् खाना खाने के पहले मैंने पी है चाय और ममी को भी दे दी है और यहाँ पे हम खा रहे हैं यह पॉपकॉन काफी यम होते है तो वीडियो का एंड मैं शाम को नहीं कर पाई तो मैं वीडियो का एंड अप करूँ आपके जीवन में बहुत सारी झाले और दूसरा पर्थडेदे मन c weekinder ये सी धिया करता है ये अजापने दुमान में hundred today जो धिर फे चापने क Lord S बहू्त और तिहने नीउन होता है क्षोव बेटी और हर बहू जरी अजाते हो Chand क्योंकि मैं जो है जादा अच्छी बहु बेटिया, बहन नहीं हूँ, जो हूँ, जैसी हूँ, आप लोगों के सामने हूँ, बुरी भी बहुत हूँ, क्योंकि फिर हस्पन नेना मुझे बहुत सारे नाम दिये हैं, वैसे वैसे करके भी, तो चलिए फ्रेंड्स, आप लोगों जो है एक वीडियो बनाना और साथ मैं साड़ी वियर करना, तो जी हां मैं आपके लिए ये करूँगी, हालां कि मैंने आज तक मेकप नहीं किया है, पर मैं आगे आने वाली वीडियो में देखती हूँ, जब थोड़ा सब कुछ ही नॉर्मल हो जाएगा, मेकप करूँगी, फिर मैं आप लोगों के साथ मेकप लुक में, जितना भी मुझसे होगा, आप लोगों के साथ में वो शर्त जरूर करूँगी, अपना मेकप करना, और मेकप लुक साथ में साड़ी वियर करके, तो इस चीछ के लिए मुझे थोड़ा तयार होना पड़ेगा, क्योंकि एकद साइं द्सेंस की मुझे करना नहीं आता है लेकिन मैं कोशिश कर रही हूँ सबसे जो है मुझे टफ लगता है तरीक के से मैं लगा पाती हूँ कि फिर मैं अच्छे से करना जाती हूँ और साड़ी वियर करके भी मैं आपको जरूर दिखाऊंगे सची में कुछ-کुछ कमेंट ना दिल को छूँ जाते है सुनी तरा ठोर जी का कमेंट था कि आपकी आवास बिल्कुल को एल की तरह है आप क्या खाते हो तो मुझे बहुत अच्छा लगा उनका कमेंट क्यूंकि मुझे बहुत सारे लोग पहले बोलते थे और आज जो है मेरी आवास से जो भी लोग मतलब की थोड़ा बहुत मुझे पसंद करने लग गए हैं तो बहुत अच्छा लगता है थेंक्यू बेरी मच आप सब लोगों को तो चलिए फ्रेंट्स इस वीडियो का कर देती हूं मैं यहीं पर ही एंड क्योंकि साड़े दस हो गए हैं मुझे जाना है किचन में डैडी जी जो है आज घर पे नहीं है वो गए हैं हॉस्पिटल तो मैं क्या करूंगी थोड़ा बहुत जो भी काम रहता है क्यूंकि अभी तक कुछ नहीं किया और अपना को ही नहलाया